चतरपुर जिले में बीते 15 मार्च को एक 13 वर्षय बालक पर चाकू से हमला करने वाले आरोपी को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है बता दे कि विगत 15 मार्च की शाम थाना सिविल लाइन में सूचना प्राप्त हुई थी कि अंगर टोरिया मोहला में 13 वर्षय बालक को एक व्यक्ती द्वारा चाकू से हमला कर जान से मारने की कोशिश की गई थी बालक के परिवजन की रिपोर्ट पर थाना सिविल लाइन में हत्या की प्रायास में अपरात दर्च कर आरोपी की तलाश शुरू कर दी गई है इसके तैती धाना प्रबारी सिविल लाइन के नेतरित्वों में गचट पुलिस टीम द्वारा 21 वर्षय आरोपी को इशान नगर से गिरफतार कर लिया गया है वहीं इस मामले में आगे की कारवाई जारी है चातरपुर से समाद आता मुकेश भारगव की रिपोर्ट बेहत गंभी गचना थी और उसका उसी अनुरूप संग्यान लेते हुए पुलिस ने फारा गंटे के अंदर ही उस गच्टी को अरवाज आननाम कर रिखती है लगवाद वीश बीस साल का रिखती है उसको अरेस्ट किया और आगामी वैदानिक कारवाई उसकर की जा रही है इसमें मैं आपको बदा दो किस परकूर में भी अफ्राद बंजी बते हैं आम सेक्ट और शूरी संबंदी घटना है वो पहले भी कर चुका था और अभी जू घटना किये उसमें हम उसको कोट के मार्जम से जेल में दाखिल कराएंगे और साथ ही मैं इसके साथ आप सब को आप सब की मार्जम से यह भी बताना चाहूंगा कि आने वाले समय में हम अश्य की विरुत एक अभियान शेड़ करके कारवाई